हाय गाइस, मेरे यूट्यूब चैनल में आपका फिर से स्वागत है। तो गाइस, आज का वीडियो मैं लाया हूँ जो कि एक ऐप है और वेबसाइट भी है जो कि गवर्नमेंट ने ऑर्गेनाइज़ किया है। इसका नाम है digi locker. हालांकि आप सभी को पता होगा इसके बारे में, फिर भी कुछ लोग ऐसे हैं जिन्हें इसके बारे में पूरा डिटेल नहीं पता, तो मैं आपको इसका डिटेल बताऊंगा कि ये digi locker है क्या। तो digi locker में आप अपने डॉक्यूमेंट store कर सकते हैं। सबसे पहली बात, digi locker में जैसे कि आप अपना गवर्नमेंट के जो भी आपके documents हैं या जो आपके सर्टिफिकेट्स होते हैं, जितने भी आपके इम्पोर्टेंट पेपर्स हैं, उन सबको आप store कर सकते हैं digi locker में। और मान लीजिए जैसे कि आप गए अपने कहीं भी इंटरव्यू वगैरह देने के लिए अपना, वहाँ पर आपको पता चलता है कि आप अपना कोई पेपर घर पर भूल आए हैं, ओरिजिनल या जो भी हो उसका फ़ोटो कॉपी वगैरह, आप उसको अपने साथ लाए नहीं हैं, तो वो आपके लिए बहुत दिक्कत दे हो सकता है। आप हो सकता है शायद आपको नौकरी से निकाल मिले ही नहीं वो नौकरी आपको। तो इसलिए digi locker का फ़ायदा क्या है कि आप अपने सारे डॉक्यूमेंट उसमें store कर सकते हैं और आप अपने original डॉक्यूमेंट को चाहो तो घर पर छोड़ सकते हो। फिर दूसरा इसका ये भी फ़ायदा है कि अब तो गवर्नमेंट ने भी सबको बता रखा है offices में कि अब digi locker अलाउड है, क्योंकि गवर्नमेंट के द्वारा ऑर्गेनाइज़ किया हुआ ऐप है, तो जितने भी government offices हैं उन सब में इसका यूज़ अब होना स्टार्ट हो रहा है धीरे धीरे करके, हर ऑफिस हैं जितने भी गवर्नमेंट के। फिर digi locker का दूसरा यूज़ कि आप जितना भी टाइम था वो हो चुका है, अब अपना आपको driving license अपना अब घर रख सकते हैं अपना। अब आपको उसको कैरी करने की ज़रूरत नहीं है हर जगह पर, बस आप कर आपके मोबाइल, आपके पास अपना स्मार्टफोन है, इट्स इनफ। उसमें आप अपना driving license भी, जिसको कि हम digital driving license बोलते हैं, वो जैसे कि इस तरीके से देख लीजिए, इस तरीके से आप अपना digital driving license store कर सकते हैं। और फिर दूसरा आप अपना कार का, बाइक का, जो भी आपका पास vehicle है उसका भी आप अपना RC यानी कि registration certificate वो भी रख सकते हैं अपनी गाड़ी का, सब मोबाइल में। इन सब के लिए अब आपको ज़रूरत नहीं है कि आप अपना ओरिजिनल पेपर्स कैरी करें, आप उनको अपने घर पर रख सकते हैं। और इसमें आप जितने भी आपके इम्पोर्टेंट documents हैं, जैसे कि आपके टेंथ ट्वेल्थ मार्कशीट हो गई, जितने भी आपके कास्ट सर्टिफिकेट, जितने भी सेट गवर्नमेंट सर्टिफिकेट्स हैं, उन सबको आप इसके अंदर store कर सकते हो easily. तो गाइस चलिए अब हम इसका हम स्टार्ट करते हैं कि इसको किस तरह से इसमें अपना documents अपलोड करने हैं, कैसे करना है। और गाइस ये बहुत ज़्यादा सिक्योर है, आप इसके लिए बिल्कुल बेफिक्र रहें कि हमारा डाटा कहीं गलत जगह तो नहीं store हो रहा है। जी नहीं, ये सिर्फ आपके लिए ही है और आपका डाटा आपके अकाउंट में ही रहेगा, यानी कि कि कोई भी देख ले। चलिए आप अपना digi locker इस तरह से इंस्टॉल कर लीजिए। और हाँ, अब आप अपना साइन अप पर क्लिक कीजिए। इसमें आप अपना मोबाइल नंबर डाल दीजिएगा, जो भी आपका मोबाइल नंबर है।
तो मेरा तो मोबाइल नंबर ऑलरेडी रजिस्टर्ड है क्योंकि मैं इसमें बना चुका हूँ। मैं आपको बस बता रहा हूँ कि आपको करना क्या है। और चलिए मैं इसमें साइन in कर लेता हूँ पहले, एक सेकेंड वेट कीजिए। चलिए मैंने इसमें अपना फिल कर दिए अपने आईडी और पासवर्ड। हम साइन in पर क्लिक करते हैं, देखिए अब हम इसमें अंदर आ गए हैं। तो ये काम करने के बाद आपको एक काम और करना है, उसमें कि आपको अपना आधार कार्ड लिंक ज़रूर करना है। अपना आधार कार्ड लिंक करना ना भूलें। अगर आप अपना आधार कार्ड लिंक नहीं करेंगे तो आपको इसकी कुछ ऐसी फैसिलिटीज़ हैं जैसे कि अपना driving license वगैरह store करना है, ये आप नहीं कर पाएंगे। तो उसके लिए आपका आधार कार्ड इससे कनेक्ट होना ज़रूरी है। तो इस पर आप क्लिक कीजिए, जैसे ये दे रहा है, तो इस पर क्लिक करने के बाद अपना आधार नंबर डाल दीजिए इस तरह से। इसमें आपका जो भी रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है उस पर एक वेरिफिकेशन कोड जाएगा। यहाँ आप मान लीजिए O T P one time password, देखिए आ चुका है, ये कंटिन्यू, ये इसमें मेरा हो चुका है। तो ये देखिए ये आपका प्रोफाइल ही होगा, ये मेरा आ चुका है, ये सिर्फ प्रोफाइल बन गई है अब आपके इसके लिए, digilocker की प्रोफाइल ये है आपका आधार कार्ड से रिलेटेड। ओके, तो अब चलिए अब हम चलते हैं, जैसे कि आपको अगर कोई डॉक्यूमेंट अपलोड करना है इसमें तो आपको करना क्या है। चलिए पहले तो डैशबोर्ड पर दिखा देते हैं। इसमें जैसे कि इश्यू documents और अपलोडेड, अपलोड पहले तो इश्यू होता है डॉक्यूमेंट, उसके बाद अपलोड होता है। तो इश्यू डॉक्यूमेंट में ये ये तो जैसे कि मेरे लगे हुए हैं, ये बात की बात है। मैं अभी आपको जैसे सिलेक्ट डॉक्यूमेंट टू सर्च, जैसे कि आपको क्या इसमें सर्च करना है, इसमें ये मैं आपको अभी बाद में बताऊंगा। पहले मैं आपको बताता हूँ कि डॉक्यूमेंट किस तरह से अपलोड करना है। देखिए आपको पहले अपलोडेड डॉक्यूमेंट पर क्लिक करना है। इसके बाद ये रहा आपका प्लस। इसमें अगर आप फोल्डर बनाना चाहते हैं तो जैसे कि आपको कोई भी इसके अंदर डॉक्यूमेंट रखने हैं, जैसे कि आपने लिख दिया कि गवर्नमेंट सर्टिफिकेट, मतलब इसमें जितने भी आपके गवर्नमेंट के सर्टिफिकेट हैं वो आप उसके अंदर store कर सकते हैं। या आपने डाल दिया कि माय मार्कशीट्स, तो उसके अंदर मार्कशीट्स के अंदर फोल्डर के अंदर फिर आप store कर सकते हैं। तो मेरे को चलो मैं डायरेक्टली जैसे कि माय सर्टिफिकेट्स है इसको मैं खोल देता हूँ, मेरे को इसके अंदर अपलोड करना है। तो ये आप एरो देख रहे हैं, इस पर क्लिक कीजिए अपलोड वाले पे। तो ये देखिए आगे, इसमें आप फाइल्स पर क्लिक कीजिए और आप अपने जितना भी अंदर से इसमें से सेव है आपका वहाँ से आप इसको पिक कर लीजिए। मैं अपना डॉक्यूमेंट इसमें आपको दिखा देता हूँ। जैसे कि देखिए मेरा इसमें मार्कशीट है, मैं अपना मार्कशीट अपलोड कर लेता हूँ। जैसे कि देखिए ये मैं अपना मार्कशीट अपलोड करता हूँ इसमें।
इसमें ये इस टाइम अपलोड हो रहा है। देखिए ऊपर प्रोसेसिंग में चल रहा है अपलोडिंग, जैसे कि ये हो जाएगा। ये देखिए हंड्रेड परसेंट हो चुका है। अब आपका इसमें आ चुका है आपका डॉक्यूमेंट जो है, जो भी हमने ऐड किया था अपना, ये देखिए ये आ गया। इसमें आप देख सकते हैं इस तरह से खोल के, और जब चाहे आप इसको शेयर भी कर सकते हैं। जहाँ भी आपको इसको शेयर करना है अपना, जहाँ भी इधर भी शो करना है आप उसको शेयर कर सकते हैं। तो इस तरह से आप अपना कोई भी जितने भी documents हैं सब इस तरीके से क्लिक करके फाइल्स पे इस पे डॉक्यूमेंट सेव कर सकते हैं। और चाहो तो आप अपने documents को स्कैन करवा लें प्रिंटर से, किसी भी से, किसी भी प्रिंटर से, कहीं भी साइबर कैफे पे जितने भी आपके documents हैं इन सब documents को स्कैन करके इसमें आप अपलोड करके रख दीजिए। इसका बेनिफिट आपको पता ही है। आप कहीं भी दुनिया के कहीं भी किसी भी कोने में हो, अगर आपके पास आपका स्मार्टफोन है, स्मार्टफोन भी नहीं है तो आपके पास कोई भी किसी का भी स्मार्टफोन थोड़ी देर के लिए आप मांग लीजिए और अपना आप डॉक्यूमेंट हैंड टू हैंड निकाल सकते हैं दुनिया के किसी भी कोने में से। सबसे बड़ा फ़ायदा है। दूसरा फ़ायदा कि आपको अपने ओरिजिनल पेपर्स कैरी करने की कोई भी ज़रूरत नहीं है, अब ना उनको खोने का डर, कोई दिक्कत ही नहीं, क्योंकि वो अपने घर पर रखे हुए हैं। तो ये तो हो गया आपका किस तरह से आपको अपने डॉक्यूमेंट इसमें अपलोड करने हैं, मैंने बता दिया है।
गाइस मैंने आपको ये तो बता दिया है कि डॉक्यूमेंट कैसे अपलोड करना। अब बचता है आपका digital driving license और registration certificate यानी RC, उसको किस तरह से इसमें अपलोड करना है वो मैं आपको अपनी अगली वीडियो में बताऊंगा। तो गाइस इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। अगर आप नए हैं हमारे चैनल पर तो रेड कलर का बटन दबाना ना भूलें और जो नोटिफिकेशन बेल है उस पर ज़रूर प्रेस करें। गाइस वीडियो पसंद आया हो तो इसको शेयर ज़रूर करें और अपने दोस्तों में फैलाएं इसको, जिससे कि पता लगे सबको कि digilocker है क्या है और इसका किस तरह से यूज़ करते हैं। सो गाइस thanks, मिलते हैं हम अपनी अगली वीडियो में।